दोस्तों अक्सर कमेंट में आप पूछते हैं कि वीडियो एडिटिंग एप्लिकेशन कौन सी अच्छी है जब मैं लाइव करता हूँ तो भी आपका यही सवाल होता है आज की वीडियो में मैं आपको साथ ऐसी एप्लिकेशन बताऊंगा जिन से आप काफी अच्छी एडिट वो है वीवा कट प्रो अगर इसके फीचर की बात करें तो इसके अदर आपको क्रोमा की का ओप्शन देखने को मिल जाता है अगर आप ग्रीन स्किन पर वीडियो बनाते हैं तो काफी अच्छे एफेक्ट यूज कर सकते हैं इसके अलावा आपको ब्लेंडिंग ओप्शन द सारे टूल्स मिल जाते हैं जैसे स्प्लिट करना ट्रिम करना जितने भी टूल्स होते हैं सारे इसमें मिल जाते हैं इसके अलावा आपको टेक्ष्ट लिखने के लिए प्रोफेशनल डिजाइन्स इसके अंदर मिल जाते हैं जिनको हम प्रोफेशनल टेक्ष्ट कहते हैं इस दोस्तो अब बात करेंगे छटे नंबर की application के बारे में इस application के नाम है a light motion और इसके अंदर जो आपको feature मिलते हैं सबसे पहले तो मिलता है keyframe animation इसके बाद आपको इसमें multi music का भी option मिल जाता है क्योंकि music भी बहुत जरूरी है हमारी videos के लिए इसके अलावा आपको इसमें color grading का option मिल जाता है यह बहुत ही कमाल का feature अगर आप outdoor shoot करते हैं तो आपको color grading की तो बहुत ज़्यादा requirement होने वाली है इसके अलावा आपको visual effect भी इसके अंदर देखने को मिलते है custom aspect ratio आपको मिल जाता है blending modes मिल जाते है vector graphics मिल जाते है और यह expert editing app आपको अलग-अलग format में आप export कर सकते हैं अपनी videos को दोस्तो number 5 पर जो application आती है यह है funny mate इसके अंदर आपको कौन-कौन से feature मिल जाते हैं इसके बात कर लेते हैं तो इसके अंदर आपको any missions मिल जाते है masking का option भी मिल जाता है sleek transition का option भी इसमें मिल जाता है chick effect का option मिल जाता है इसमें fancy text भी देखने को आपको मिल YouTube और यह insert की तरफ से आता है यह insert जो है इसके बारे में आपने सुना होगा काफी सारे ऐसी editing apps ने बनाई है जिसमें अलग-अलग feature आपको मिलते हैं लेकिन अभी हम बात कर रहे है video editor for YouTube application के बारे में तो चलिए बात करते हैं इसके feature की तो इसमें अगर feature की बात करें तो सबसे free music का भी option मिलता है साथ में आपको video filters भी मिल जाते हैं speed को आप adjust कर सकते हैं आप video को crop कर सकते हैं इसके लावा आप video को compress भी कर सकते हैं यानि कि 60 MB की जो videos को आप 6 MB तक compress कर सकते हैं दोस्तों आप बात करते हैं तीन number पर कौन सी application आती है इस application का नाम है video editor and free video maker अगर बात करें इसके feature की तो यहाँ पर आपको fantastic theme मिल जाती है सबसे फिले तो आप video में कई तरह की theme भी change कर सकते हैं इसके लावा आपको multi music का option यहाँ भी मिल जाता है keyframe editing का option भी यहाँ पर मिलता है multi layer editing मिल जाती है with speed adjusting यानि कि आपकी जो video layer है उसमें आप speed को भी adjust कर पाएंगे इसके अला तो अब बात करते हैं कि दो number पर कौन सी application आती है जो दो number पर जो application आती है काफी popular है cyber link power director इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा लोग करते हैं बहुत popular application है मैंने खुद इस पे complete tutorial भी बनाया हुआ है अगर आप i button में जाएंगे तो आपको वो video मिल जाएगा और आप complete editing इस application प सकते हैं इसके अलावा आपको photo video editor मिल जाता है इसका मतलाव आप photo से भी video create कर सकते हैं साथ में आपको chroma की का option मिल जाता है video effect इसमें मिल जाते है video की speed का control भी कर सकते है ये option भी आपको इसमें मिलता है voice over का option मिल जाता है music डालने का option मिल जाता है और सबसे बड़ी बात है इस application के बारे में लगबग आप जानते होंगे, इसका नाम है किने master, जिसको कुछ लोग काइन master भी कहते हैं, लेकिन इसका original नाम है किने master, ये बहुत कमाल की और feature rich application है, बहुत ज़्यादा popular है, बहुत लोग use करते हैं इसको, और इस application के बारे में जितने feature बताये जाए उतने क आप जितना कुछ सोच सकते हैं वो इसके अंदर कर सकते हैं अब इसके बारे में आप लोग सभी जानते हैं फिर भी मैंने इसको number 1 पे इसलिए रखा क्योंकि जब भी applications के बारे में बात की जाएगी तो इसको भूला नहीं जा सकता अगर आप बात करें कि वैसमें कौन-कौन स इसके अंदर मिल जाते हैं और इसमें आपको audio के लिए pro tools मिलते हैं आप इसमें voice over भी काफी अच्छा कर सकते हैं इसके अलावा मैं आपको इक चीज और बता दूं कि आप इसमें 60fps तक अपनी वीडियो को export कर सकते हैं और दुनिया भर की चीजे इसके साथ कर सकते हैं इसलि power director का जो tutorial है उसका link भी आपको आई बटर में मिल जाएगा बाकी जो 5 application है उनमें से अगर आप कहेंगे comment में लिखेंगे तो आप जिस्व का बोलेंगे उस app का एक complete tutorial मैं आपके लिए बना के दे दूंगा अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like share कर दीजिए चैन् झाल झाल